नमस्कार। वास्तुशास्त्र में द्वार वेध के बारे में बताया गया है। द्वार वेध क्या है, द्वार वेध के क्या फल है, ये एक प्रकार का vastu दोष है। हर एक व्यक्ति को इस दोष के बारे में पता होना चाहिए। द्वार वेध के बारे में कहा गया है कि द्वाराग्रे पंचवेधम तु दुख शोका मयप्रदम। कहा गया है कि मुख्य द्वार के सामने ये पांच प्रकार के दोष हो तो व्यक्ति अपने जीवन में उन्नति नहीं कर पाता है। क्या है ये दोष, आइए इसके बारे में जानते हैं। पहला जो वेद है वो वेद है मार्ग वेद, इसे रथ्या वेद भी कहते हैं। कोई सड़क दूर से आकर के आपके घर के पास उस सड़क की समाप्ति हो जाए बिना दायां बायां मुड़े, यानी घर के पास ही वो सड़क आकर के समाप्त हो जा रहा है। ऐसे मकान में वास नहीं करना चाहिए, ये अशुभ होता है। दूसरा है तरुवेद। तरु कहते हैं वृक्ष को। घर के मुख्य द्वार के सामने बड़ा सा वृक्ष हो और उस वृक्ष का छाया घर के ऊपर पड़े या मुख्य द्वार के ऊपर पड़े तो ये भी अच्छा नहीं माना गया है। घर के मुख्य द्वार के सामने तरुवेद हो तो ऐसे मकान में भी वास नहीं करना चाहिए, ये घर के संतान के लिए कष्टप्रद होता है। तीसरा जो दोष के बारे में बताया गया है वो है कि घर के ठीक मुख्य द्वार के सामने मंदिर नहीं होना चाहिए। घर के ऊपर या मुख्य द्वार के ऊपर मंदिर की छाया नहीं पड़नी चाहिए, वो भी अशुभ माना गया है। चौथा जो दोष बताया गया है कि घर के मुख्य द्वार के सामने पानी बहता हो या मुख्य द्वार के सामने बड़ा सा नाला हो, गंदा पानी बह रहा हो, ये भी एक प्रकार का दोष है और ऐसा हो तो इस दोष को दूर करें या ऐसे घर में वास नहीं करें। पांचवा जो दोष बताया गया है कि घर के मुख्य द्वार के सामने कोई लोहा का कील या इलेक्ट्रिक पोल, मिट्टी का या पत्थर का ढेर नहीं हो। घर का मुख्य द्वार पवित्र हो तो घर में नित्य लक्ष्मी का वास होता है। घर के मुख्य द्वार के सामने इस प्रकार का दोष हो तो उसे ठीक करने का प्रयास करें। इसके साथ ही वास्तुशास्त्र में ये भी कहा गया है कि घर की जितनी ऊंचाई हो, ऊंचाई से दुगनी दूरी पर इस प्रकार का दोष हो तो उसके अशुभ फल प्राप्त नहीं होते हैं, यानी उसे दोष नहीं माना जाएगा। घर के ऊंचाई से दुगनी दूरी पर इस प्रकार का दोष हो तो। आज के लिए इतना ही। वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद।